प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी निकाल देंगे क्या हरे रंग का अगर कोई रेलवे स्टेशन पेंट किया जाता है तो उसे तुरंग बदलवाया जाता है ये कह कर कि हरा मुसल्मानों का रंग है तो तिरंगे में से भी हरा रंग क्या प्रधानमंदी नहीं मोदी निकलबा देंगे मुसल्मानों का बॉयकॉट कब तक किया जाएगा अजानी मुसल्मान और चीन के मुद्धे पर लोकसभा में ओवैसी जब कर बरसे है सुनिए दिल्ली में कहा कि मुसल्मानों का समाजी बाइकाट करो बरसर अक्तिदार जमात ने गुलबरगा के रेलवे स्टेशन को हरा रंग किया गया था उसको ये कहकर तब्दील कर दिया कि मुसल्मानों का रंग है सर मैं पूछना चाहता हूँ किया नरेंदर मोडी की सरकार तिरंगे के हरे रंग को निकाल देंगी कि हरा रंग मुसल्मानों का है किया नरेंदर मोडी की सरकार खर्बुजे पर पाबंदी आयद कर देगी और देश की जंता से कहेगी के नाधपूर में आपके हैड़ा ओफिस्क में उगा हुआ सिर्फ संत्रा कहा जाएगा सर नारी शक्षी की आप बात करते हैं तो बिल्खिस बानो अगर मुसल्मान नहीं होती तो बिल्खिस बानो को इंसाफ मिल जाता 20 साल से बिलकिस बानों लड़ रही है मगर उसका नाम बिलकिस बानों है आप इनसाफ नहीं करना चाहते है बिलकिस बानों से ये नारी शक्ति आपकी है पस्मांदा मुसल्मान से आपकी मौपत जीजिए 1950 के प्रिजिज और तर्मीम करिए दलित मुसलिम का स्टेटस पस्मांदा को दीजिए आप नहीं देना चाहते क्या मझहबी आज़ादी का उनको आजासिल नहीं है स्पीकर साहब मैं मुसल्मान हूँ मेरे बगएर ये मुल्क नामकमिल है मैं इस मुल्क का यरगमाल नहीं हूँ मैं इस मुल्क का खैदी नहीं हूँ मैं पूरे सिटिजन्शिप की राइट को चाहता हूँ और अभी चाहता हूँ गब आप पिहार के सुरजा पूरी और कुलहिया बादरही को खौमी OBC स्टेटस देंगे